च्छतरपूर में मृत्वी भोज नहीं कराने पर पंचायत ने गाउं के एक व्यक्ति को अपराधी घोशित कर दिया उसके घर गाउंवालों को आना जाना बंद कर दिया गया और उसकी गाउं में सारी गतिविदियां रोख दी गई इससे तंग आकर युवक ने प्रशासन स मदद की गुहार लगाई है बुंदेल खंड के छतरपूर जिले में आज भी शाशन प्रशाशन नहीं बलकि पंचायतों के फर्मान माने जाते हैं जहां पर पंचायत अगर कोई फैसला सुना दे तो उसका सभी को पालंग करना होता है ऐसा ही एक मामला जिले के राजनगर तहसील के खजवा गाउं के सामने आया है जहां पर किसान ब्रश गोपाल पटेल के पंध्या वर्शिय बेटे की कुए में डूबने से मौत हो गई थी लौकडाउन की वज़ा से किसान ब्रश गोपाल द्वारा रस्ट्यू भोज नहीं कराए गया था जिस पर पंचायत द् किसी भी व्यक्ति का आना जाना नहीं होगा ना ही वे सारवजनी कुए से पानी भर सकता है किसान ने अपनी पीड़ा थाने में सुनाते हुए न्याय की गोहार लगाई है किसान के उपर घटना का जिक्र ना करने का दवाब भी बनाया जा रहा है थाना राजनगर के अंतरगत ग्राम खज्वा का मामला है जिसमें लड़के की मौत के बाद उसके तेरिवी का कारकरम आईजोईट ना करने के कारण उनकी पंचायत सभा बैठी और पंचायत में फर्मान सुनाया है कि को समा से बहस्तित किया जाता है विकिन उन्हें जादी है उसने ठाना राजनगर में आवेजन पत्र प्रस्तुत किया है जिसमें बताया है कि लॉक्डाउन की वज़े से उनके द्वारा अंभीड़ बार इखटा ना हो जाए करके तेरिवी का कारकरम आईजोईट में किया जा सका था जिसकी वज़े से पंचायत द्वारा उन्हें समा से बहित करने की बात करही ले थी वह लरकाई मरू तो वह में गूप कर वार को तो नाती है जासर का सगया हम निजांस वहीं दिमें को नीचाला ले चंगीत कि स्वार लहरीओं से सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबल के पिढ़ों से नकसलवादियों के गड़ जोपड़ी से महलों तक ठेलों से मेलों तक पक्दंडियों से सड़कों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्टीती से कूटनीती तक दखन न्यूज आपके हत्व आप देख रहे हैं दखन न्यूज